नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel Techmechguruji में। दोस्तों यहाँ पर बहुत ही बड़ी खबर लेके आ गया हूँ दोस्तों, और बहुत ही बड़ा नोटिफिकेशन है ये। फुल नोटिफिकेशन के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम जिस वैकेंसी की बात बारे में बात करने वाले हैं आज, वो है आपका minor irrigation junior engineer post. जी हाँ फ्रेंड्स, आपके बिहार में MINOR IRRIGATION और MINOR IRRIGATION में JUNIOR ENGINEER के पोस्ट निकले हुए हैं। कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, आपका एप्लीकेशन फ़ीस कुछ नहीं लगने वाला है, एप्लीकेशन फ़ीस ज़ीरो है। पॉलिटेक्निक डिप्लोमा किए हुए कैंडिडेट्स जो कि मैकेनिकल और सिविल ट्रेड से बिलोंग करते हैं वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। कैसे आपको अप्लाई करना है और बाकी क्राइटेरिया क्या क्या है, सब कुछ यहाँ पे हम फुल डिटेल में देखने वाले हैं। क्या आपने डिप्लोमा किया है, सबसे बड़ा सवाल। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो इस फॉर्म को बहुत ही आराम से एलिजिबल इसके लिए आप हो जाते हैं और इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम पूरे फॉर्म को डिस्कस करने वाले हैं। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं, हमेशा नए नए जॉब से अपडेट रहने के लिए अगर आप गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि कोई लेटेस्ट जॉब हो, कोई नई इन्फॉर्मेशन हो, कोई नया अपडेट हो, नया नोटिफिकेशन हो, सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं फुल नोटिफिकेशन इसका MINOR IRRIGATION JUNIOR ENGINEER का। तो सबसे पहले आपके सामने दोस्तों ओपन कर दिया हूँ, ये आपका प्रेस विज्ञप्ति है जो आपका पेपर के माध्यम से आपके पास पहुँचा हुआ होगा। 8 जनवरी 2020 का ये आपका पेपर की कटिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ। हिंदुस्तान में पेज नंबर 11 पे आपका प्रिंट हुआ है। ये देखिए आपका पूरे पद जो रिक्त आपके आए हुए हैं उसके बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है, कनी अभियंता आशयनिक यांत्रिक यानी सिविल और मैकेनिकल के पदों पर संविदा के आधार पर नियोजन। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं सब कुछ यहाँ पे मेंशन कर रखा है। आरक्षण क्या होगा, शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, उम्र सीमा क्या होगा, चयन की प्रक्रिया क्या होने वाली है, सब कुछ यहाँ पे मेंशन कर रखा है। आपका जो वेतनमान है वो आपका सत्ताईस हज़ार रुपये प्रारंभिक शुरू हो जाएगा, प्रति माह जो आपको दे दिया जाएगा। इसके अलावा देखिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे जो नोटिस आपका आया हुआ है ऑफिशियल, उसको हम देखते हैं। तो ये आप देख सकते हैं बिहार सरकार के द्वारा लघु जल संसाधन विभाग, यानी दोस्तों यहाँ पे देखिए जल जीवन हरियाली अभियान, इसके तहत आपका ये वैकेंसी लाया गया है, जिसमें लघु जल संसाधन विज्ञान विभाग के अंतर्गत कनी अभियंता यानी आशयनिक यांत्रिक के अस्थायी रिक्त पदों पर संविदा पर आधारित नियोजन हेतु विज्ञापन। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप जब आगे बढ़ेंगे देखिए आपका रिक्त पद कितने हैं आपको हम वो दिखा देते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सिविल का। देखिए आपका 129 कुल पद है और इसके अलावा मैकेनिकल का 50 पोस्ट आपके दिए गए हैं, 50 पद हैं, जिसमें आपका कैटेगरी वाइज भी डिवाइड किया गया है। अनारक्षित कितना है, अनुसूचित जाति का कितना है, ओबीसी का कितना है, अनुसूचित जनजाति का कितना है, सब कुछ यहाँ पे मेंशन कर रखा है। इसके अलावा आर्थिक रूप से कमजोर दोस्तों ईबीसी वालों के लिए 13 पोस्ट यहाँ पे दिए गए हैं, सिविल के लिए 5 पोस्ट दिए गए हैं मैकेनिकल के लिए। अब इसके अलावा फिर देखिए आपका 21 पद यहाँ पर असैनिक बैकलॉग की रिक्त के पद, पदों के लिए है। तो सब कुछ यहाँ पे पूरा पोस्ट वाइज आपका रिक्त पद यहाँ पे दिया हुआ है। अगर आप एलिजिबल हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। क्या अर्हताएँ देखिए आपकी होनी चाहिए, क्या आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए, वो हम देख लेते हैं।
सबसे पहला पॉइंट अगर दोस्तों हम देखते हैं कि सरकार के विशेष आदेश को छोड़कर अभ्यर्थी का भारतीय नागरिक होना आवश्यक है। अगर आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाह रहे हैं, डिप्लोमा आपने कर रखा है, तो आपके पास क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए वो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। अवर अभियंत्रण संवर्ग के लिए अभियंत्रण में डिप्लोमा अथवा समकक्ष योग्यताधारी, दोस्तों आपका जो आप ट्रेड से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं उस ट्रेड में आपका डिप्लोमा होना कंपलसरी है। और दोस्तों चयन हेतु तकनीकी योग्यता क्या होनी चाहिए, ए आई सी टी ई के मान्यता प्राप्त संस्थान द्वारा आपके पास सिविल या मैकेनिकल में डिप्लोमा का सर्टिफिकेट होना कंपलसरी है, जिसे स्टेट टेक्निकल बोर्ड से मान्यता प्राप्त हो। और इसके अलावा आपका जो है ये आपका स्टेट टेक्निकल बोर्ड के द्वारा इसका मान्यता प्राप्त होना भी जरूरी है। अगर मान्यता प्राप्त नहीं है तो वह आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। Deemed university under UGC act द्वारा निर्गत non distance mode diploma in civil mechanical engineering अथवा समकक्ष योग्यता। इसके अलावा अगर आप जो है non disable non distance mode diploma, आपका जो मोड होना चाहिए डिप्लोमा का वो नॉन डिस्टेंस होना चाहिए। डिस्टेंस एजुकेशन से अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो वो आपका एलिजिबल नहीं होगा। अगर हम बात करते हैं उम्र सीमा के बारे में, देखिए आपका तो आपका न्यूनतम जो आयु होना चाहिए वो 18 वर्ष होना चाहिए और जो मैक्सिमम एज होनी चाहिए वो 37 ईयर्स होनी चाहिए। जनरल के लिए 40 ईयर्स होनी चाहिए। आपका अनरिजर्व्ड लेडीज़ के लिए यानी दोस्तों महिला के लिए, ओबीसी के लिए 40 वर्ष 40 ईयर्स होनी चाहिए, 40 वर्ष होनी चाहिए। और इसके अलावा एस सी एस टी वालों की जो है वो 42 वर्ष रखी गई है मैक्सिमम आयु। अब दोस्तों हम बात करते हैं मासिक वेतन की, तो यहाँ पे सत्ताईस हज़ार रुपये पर मंथ आपको पे करेगी गवर्नमेंट। आपका जो अधिसूचना नंबर 5494 है उसके अंतर्गत ये आता है छः ग्यारह दो हज़ार चौदह को जितने भी संविदा वाले पोस्ट रखे जाते हैं आपके बिहार में, बिहार स्टेट के द्वारा यहाँ पर देखिए सत्ताईस हज़ार रुपये वेतनमान यहाँ पे आपका रखा गया है इस पोस्ट के लिए। और दोस्तों ये जो पोस्ट आपका है पूर्णतः संविदा के बेस पर होने वाला है। अब दोस्तों हम बात करते हैं चयन की प्रक्रिया क्या होने वाली है, तो यहाँ पर देखिए इस संवर्ग के मूल कोटि कनीय अभियंता के पदों पर चयन डिप्लोमा अथवा समकक्ष योग्यता में प्रतिशत प्राप्तांक के आधार पर आयोग द्वारा किया जाएगा। जो आपका डिप्लोमा है उसके परसेंटेज के बेस पे इसका यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। और इसके बाद आपकी सूची जारी की जाएगी, जितने लोग यहाँ पर आप सेलेक्ट किए जाएंगे उनकी एक लिस्ट तैयार की जाएगी और वो आपका अपडेट की जाएगी Official website पे। डिप्लोमा अथवा समकक्ष योग्यता के प्रतिशत प्राप्तांक के आधार पर इसके आपको पचहत्तर अंक मिलने वाले हैं। इसके अलावा फिर देखिए आगे क्या होने वाला है। अगर आपके पास अनुभव है यानी एक्सपीरियंस है तो उसका 25 अंक आपका अलग से ऐड किया जाएगा। देखिए यहाँ पे मेंशन कर रखा है खंड खा में, तो इस बात को ध्यान दीजिएगा। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो उसका सर्टिफिकेट अवश्य लगाइएगा। टोटल जो आपका गुणांक बनाया जाएगा वो आपका 100 नंबर में बनाया जाएगा, उसी के बेस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा।
अगर दोस्तों हम बात करते हैं आवेदन की प्राप्ति के बारे में, आवेदन कैसे आपको करना है, कैसे आप अप्लाई करेंगे, तो इसका जो Official website है वो आपका देखिए यहाँ पे मेंशन कर रखा है, इसको आप देख लीजिएगा बहुत ही ध्यान से। S T T P double slash MINOR IRRIGATION dot Bihar dot government dot in पर उपलब्ध है। यहाँ पर जाके आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा वहाँ से आप अपना ऑनलाइन प्रिंट भी प्राप्त कर सकते हैं, पूरे फॉर्म का नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं, पूरा कंप्लीट जो भी आपको डाउट है सब वहाँ पे क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा अगर कोई दिक्कत है, कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमेशा नए नए अपडेट पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों नए अपडेट नए जॉब्स के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।